हेलो फ्रेंड्स, आप सबका the guide youth channel पर स्वागत है। साथियों, एक नोटिफिकेशन आया है इंडिया की एक शानदार सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो कि Central University of Kerala से। यहाँ पर PhD admission for the session 2023-24 के लिए 300 से ज़्यादा 300 plus seats are there for the admission in PhD in the various departments and respective subjects. तो इसके बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे दोस्तों कि इसमें फॉर्म भरने की लास्ट डेट क्या है, सब्जेक्ट वाइज सीट कितनी है, एलिजिबिलिटी क्या है, एडमिशन प्रोसेस क्या है और फी कितना लगना है। इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। तो इस वीडियो को आप ज़रूर लास्ट तक देखिए और कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। इससे पहले साथियों, आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप अगर इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। चलिए सबसे पहले अब हम जान लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। साथियों, जैसा कि नॉर्मली सभी यूनिवर्सिटीज़ में पीएचडी एडमिशन के लिए होता है कि आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए और मास्टर डिग्री में आपका 55% मार्क्स होना चाहिए। एक बात ध्यान रखने वाली ये है कि जो लोग अभी अपीयरिंग में हैं वे लोग भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे। या वन ईयर का जो है आपका मास्टर डिग्री हो या टू सेमेस्टर्स, लेकिन इसके पहले आपका फोर ईयर बैचलर प्रोग्राम होना चाहिए और उसमें आपका मिनिमम 55% मार्क्स होना चाहिए, तभी भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। या आपका फोर ईयर बैचलर डिग्री हो और जिसमें 75% मार्क्स हो तो भी आप डायरेक्टली पीएचडी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि अगर आप बीटेक वगैरह किए हैं और उससे सब्जेक्ट रिलेटेड है तो आप यहाँ पर फॉर्म डायरेक्टली भी अप्लाई कर सकते हैं विदाउट एमटेक। ये जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है दोस्तों, ये सारा का सारा हमारी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 है उसके बिहाफ पे है, उसके अकॉर्डिंग है। उसके अकॉर्डिंग ऐसा ही होना है इन फ्यूचर सोशल साइंसेज के सब्जेक्ट में भी कि जिनका ग्रेजुएशन में चार साल उन्होंने ग्रेजुएशन किया है और उनका 75% प्लस मार्क्स है, तो वो विदाउट जो है एमए किए डायरेक्टली जो है पीएचडी में इनरोल हो सकते हैं रिसर्च में। चलिए अब हम जानते हैं एडमिशन प्रोसेस के बारे में। साथियों, यहाँ पर जो एडमिशन प्रोसेस है यहाँ पर दो तरीके हैं। एक डायरेक्ट एडमिशन होगा जहाँ पर कि आपको केवल इंटरव्यू में अपीयर होना है, एंट्रेंस टेस्ट नहीं देना है। वो किन के लिए है? ऐसे स्टूडेंट जिनके पास किसी भी प्रकार की जूनियर रिसर्च फेलोशिप है, चाहे यूजीसी की या सीएसआईआर की या इंस्पायर की या एनबीएचएम की या सीड की या केएससीएसटी की या आईसीसीआर की या ऐसी कोई भी उनके पास जूनियर रिसर्च फेलोशिप है, जैसे एनएफओबीसी या एनएफएससी या एनएफएसटी या सिंगर गर्ल चाइल्ड फेलोशिप या आईएसएसआर की कोई फेलोशिप है, तब भी आप जो है यहाँ पर फॉर्म डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर जिनके पास जूनियर फेलोशिप नहीं है तो जिनके पास केवल नेट या गेट है वे लोग भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। या CUET में जो लास्ट टाइम बैठे थे इस टाइम का भी आप फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। और इसमें भी अगर आप 50% मार्क्स, देखिए सबसे बड़ा फ़ायदा ये हो रहा है कि CUET में अभी जो आया है उसमें अभी एग्रीगेट जो है केवल जो है चार यूनिवर्सिटीज़ तैयार हुई हैं, जैसे कि J N U, D U, B H U और बी बी ए यू. लेकिन अगर आप उसमें अपीयर होते हैं, यानी कि लास्ट टाइम जो है जो लोग अपीयर हुए थे, अभी का तो जो form C U E T P H D common entrance test के लिए भी अप्लाई करेंगे तो वो अभी सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ केरला पे अप्लाई नहीं हो पाएगा। लेकिन for the future last time जो लोग अपीयर हुए थे C U T P H D entrance examination में और उन्होंने फिफ्टी परसेंट मार्क्स अगर गेन किया हुआ था तो वो लोग डायरेक्टली यहाँ पर इंटरव्यू में भी अपीयर हो सकते हैं। दूसरा है डिपार्टमेंट एंट्रेंस टेस्ट लेगा इसके थ्रू, तो इसका साथ ही जो सिलेबस है वो है फिफ्टी परसेंट आपके आर एम से क्वेश्चन पेपर आएंगे और फिफ्टी परसेंट आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होगा। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, जो कि ये डिपार्टमेंट वाइज यूनिवर्सिटी लेगी और वह केवल जो है जो केरला सेंट्रल यूनिवर्सिटी का हेडक्वार्टर है वहीं पे होगा। चलिए, और ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं कि क्वालिफाइंग कैसे किए जाएंगे। फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपका जो है डिपार्टमेंट के एंट्रेंस टेस्ट में आना चाहिए और S C S T O B C and P W D के लिए फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन होगा, यानी फोर्टी फाइव परसेंट भी अगर उनका मार्क्स है तो लोग डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि वो लोग इंटरव्यू में चले जाएंगे। मेरी बात ये। अब आगे बात कि एंट्रेंस का वेटेज कितना होगा। जो लोग एंट्रेंस के थ्रू आएंगे उनका सेवेंटी परसेंट एंट्रेंस का वेटेज होगा और thirty percent performance in the interview viva में होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। अब एक बात, जो लोग डायरेक्टली इंटरव्यू में अपीयर हो रहे हैं, यानी जिनके पास किसी प्रकार का फेलोशिप है या नेट गेट है, उनका कैसे एडमिशन होगा? उनका साथियों डायरेक्टली हंड्रेड परसेंट जो मेरिट है वो इंटरव्यू के बेस पर बनेगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है। और जो सिलेबस होगा एंट्रेंस टेस्ट के लिए वह fifty percent R M, R M के लिए आप जो है के वी एस मदान की या you ji C net की जो भी बुक से आप प्रिपरेशन करते हैं या करती हैं तो उसका जो चैप्टर टू है रिसर्च एप्टीट्यूड, उसको आप तैयार कर लीजिए तो आसानी से आपका काम हो जाएगा। और सेकंड पेपर के लिए आप you ji C net की या सी एस I R की जो भी प्रिपरेशन करते हैं, जो सिलेबस है वही सिलेबस आपके सेकंड पेपर का होगा। बस इतना ही सी बात है। आगे इस बात का ध्यान रखना है कि जब आप एडमिशन लेने जाएँ, यहाँ पर लिखा भी हुआ है, तो आपको बेहतर ये होगा कि अपना एरिया ऑफ इंटरेस्ट देख लें, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाएँ, उसके फिर डिपार्टमेंट के सेक्शन में जाएं और डिपार्टमेंट सेक्शन में जा करके आप वहाँ पर प्रोफेसर्स को देख लें जिनके अंडर जो है सीट वैकेंट है और उनका एरिया ऑफ इंटरेस्ट देख लें। उसके एरिया ऑफ इंटरेस्ट को आप अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट से मैच करें और उन प्रोफेसर से आप बातचीत करें तो ये बेहतर होगा। इंटरव्यू से पहले ये हर जगह का ही ये एक तरीका ही है, कह लीजिए कि जिनको प्रोफेसर नोन टू होते हैं उनको एडमिशन में आसानी मिलती है, स्पेशली जहां इंटरव्यू का ज़्यादा वेटेज होता है। यानी कि जो लोग डायरेक्टली एडमिशन लेने जा रहे हैं ये लोग फॉर्म जरूर अप्लाई करें, इस बात का ध्यान रखेंगे। या सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, ऑल इंडिया के लोग वहाँ पर जा सकते हैं, ऑल इंडिया का E W S, O B C, S C, S T quota भी अप्लाई होगा, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अप्लीकेशन फॉर्म यूनिवर्सिटी की ये जो वेबसाइट है यहाँ पर है और आप जो है फॉर्म जरूर अप्लाई कर लें। और एक चीज़ का ध्यान रखें कि जो अप्लीकेशन फ़ी है वह जनरल के लिए एक हज़ार रुपये और ओबीसी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए भी, S C S T and P W D candidate के लिए पाँच सौ रुपये है, फाइव हंड्रेड रुपीज़। चलिए अब सबसे इंपॉर्टेंट बात जिसकी सब्री से सब लोग इंतजार कर रहे थे, यहाँ पर जो टोटल थ्री हंड्रेड सीट्स हैं 300 प्लस सीट्स हैं। इनमें किस सब्जेक्ट में कितनी सीट है यहाँ पर आप देख सकते हैं। आपको कंटेक्ट डिटेल भी दिया गया है, आप वहाँ पर आप ईमेल भी कर सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर कैटेगरी वाइज भी सीट दी गई है। सबसे पहले इंग्लिश में टोटल जो है 6 सीट है, चार फोर सीट जनरल की एंड 2 सीट्स ईडब्ल्यूएस की। इकोनॉमिक्स में 5 सीट जनरल की एंड 2 सीट ईडब्ल्यूएस की। ऐसे ही biochemistry molecular and molecular biology में 9 सीट्स, टोटल मिलाकर 14 सीट्स। जूलॉजी में 8 सीट, जीनोमिक साइंस में 22 seats, this is a rich number of seats. Physics में भी 19 seats, it's rich number of seat. Computer science 14, Hindi 13 and ऐसे ही आप देख सकते हैं मैथमेटिक्स में 10 and chemistry 15। Department of international relations, यानी कि यहाँ पर आप पॉलिटिकल साइंस, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और आईआर के सभी स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर टोटल जो है 17 seats. Social work 11 seats, education 13 seats. ऐसे ही आप देख सकते हैं public health and community health medicine में 15 seats, geology 16 seats, commerce international business 10 seats, tourism studies 16 seat, Kannada 12 seats and total 300 plus. और यहाँ पर देख रहे हैं आपकी टोटल जो है 26 सब्जेक्ट्स में। तो friends, this is a rich number of seats, जो कि एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी, शानदार यूनिवर्सिटी जिसमें कि ऑल इंडिया के लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो आप फॉर्म जरूर अप्लाई करें और जो फॉर्म अप्लाई करने की लास्ट डेट है इसको आप ध्यान रखेंगे 15 सितंबर 2023। इससे आप डिले नहीं करेंगे। अगर आप एडमिशन लेने के इच्छुक हैं, आप एलिजिबल हैं, तो एज सुन एज पॉसिबल आज ही जाकर फॉर्म को अप्लाई कर दीजिए। NET JRF है तो आप जो है अपने रिसर्च प्रपोजल पर काम कीजिए। इसमें दिया गया है research proposal is the key factor for the direct admission. जो स्टूडेंट डायरेक्ट एडमिशन लेना चाहते हैं, जिनके पास नेट, गेट या जेआरएफ है, तो उन लोगों को रिसर्च प्रपोजल पर सबसे अधिक काम करना होगा, क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग आपका एडमिशन होगा। तो चलिए साथियों, ये थी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। कोई भी डाउट है तो you can comment in the comment box and we will reply soon. All the best from this channel, all the best, thank you so much, bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।